नमस्ते, मैं हूं आचार्य प्रतिष्ठा। सर्दियां जहां हमारे पूरे शरीर की त्वचा को खुश कर देती हैं, हमारे स्कैल्प को भी खुश कर देती हैं, वहीं वो हमारे चेहरे की फेस की स्किन पर भी प्रभाव डालती हैं और फेस की स्किन यानी फेशियल स्किन भी ड्राई होने लगती है। यूं तो यदि हम अपने कंप्लीट बॉडी की स्किन से फेस की स्किन को कंपेयर करें तो हम उसको काफ़ी मॉइस्चराइज्ड रखते हैं, दिन में दो तीन बार कुछ ना कुछ आप चेहरे पर लगा ही लेते हैं एज़ कंपेयर टू शरीर की त्वचा। लेकिन फिर भी बहुत ठंड होने पर हम आलस भी कर जाते हैं और हमारा चेहरा मौसम की वजह से भी ड्राई रहने लगता है। ये ड्राई स्किन की प्रॉब्लम उम्र से पहले रिंकल्स भी ले आती है और अनेकानेक और समस्याएं भी ले आती है। ऐसे में ये बहुत आवश्यक है कि आप नियमित रूप से योगाभ्यास करें, because physical activity भी आपकी बहुत नहीं हो रही, जिससे ब्लड का सर्कुलेशन अपवर्ड हो, यानी अंदर से भी आप कुछ नहीं कर रहे, बाहर से भी आप कुछ नहीं कर रहे, जिसका इफेक्ट होता है कि हमारी त्वचा ड्राई होने लगती है, हम उम्र से पहले बुजुर्ग लगने लगते हैं। अगर आप नियमित रूप से योगाभ्यास करते हैं, यौगिक जीवन शैली जीते हैं, तो आप अपनी चेहरे की त्वचा को ड्राई स्किन से बदल करके ग्लोइंग स्किन में कन्वर्ट कर सकते हैं भरी सर्दियों में भी। कैसे, ये मैं आज आपको बताऊंगी। कौन से योगाभ्यास करने हैं, आइए जानते हैं। योनि मुद्रा के लिए आप अपने आसन में स्थिर होकर के बैठेंगे और अपनी जीभ का पाइप बना करके उस पाइप से आपको सांस लेना है और अपने गालों में भर लेना है। सांस को भीतर ही होल्ड करके रखेंगे, अंगूठों से अपनी नासिका को बंद करेंगे और इस प्रकार से सारी उंगलियों को आपस में मिला देंगे। ध्यान से देखिए कैसे करेंगे। आपने जीभ का पाइप बनाया, पाइप से सांस लिया, गालों में भरा, नासिका को और अपने हाथों को आपस में मिला करके नासिका को बंद करके चिन लॉक लगा दिया। अगर आपको सर्वाइकल की प्रॉब्लम है या गर्दन के पीछे दर्द रहता है तो आप चिन लॉक नहीं लगाएंगे, सिर्फ गर्दन को आगे ढीला छोड़ देंगे। जब तक आप सांस को भीतर रोक करके रख सकते हैं तब तक इस स्थिति में रुकना, और जब लगे कि अब मैं और देर सांस को भीतर नहीं रोक पा रहा हूं तो चिन लॉक खोल देना, हाथों को हटा देना, नासिका से नाक से सांस बाहर छोड़ देना। इसका अभ्यास आप पांच बार तक कर सकते हैं। अगर अस्थमा की प्रॉब्लम है या आप हार्ट पेशेंट हैं तो आप इसका अभ्यास नहीं करेंगे, बाकी सभी लोग इसका अभ्यास कर सकते हैं। दूसरा अभ्यास जो आपको करना है वो है अर्ध शीर्षासन, और अर्ध शीर्षासन के लिए हम वज्रासन में बैठ जाते हैं। इस प्रकार से आप वज्रासन में बैठेंगे और आगे की ओर झुकना, फिंगर्स को इंटरलॉक करके जमीन पर टिका देना। अब इस स्थिति में अपने माथे को ज़मीन से छूना और सर के जो ऊपर का हिस्सा है वो आपकी हथेलियों को छू जाएगा। इस स्थिति में आना और फिर पंजों को ज़मीन पर टिकाते हुए अपने घुटनों को भी उठा लेना। जितना हो सके पैरों को सर के नज़दीक लाने की कोशिश करना, कमर को सीधा करने की कोशिश करना जितना संभव हो। इस स्थिति में यथा सामर्थ्य रुकना नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ और फिर घुटनों को ज़मीन पर टिका देना। हाथों की इस प्रकार से मुट्ठी बना करके एक के ऊपर एक टिका देना और माथे को इस पर टिका करके पूरे शरीर को ढीला छोड़ देना। प्रयत्न शैथिल्यम, absolute relaxation in this position. फिर धीरे धीरे से वज्रासन में बैठ जाना, शरीर को ढीला छोड़ देना। इसका अभ्यास आप तीन से चार बार तक कर सकते हैं। इन क्रियाओं का नियमित अभ्यास करिए और भारत योग का एक बहुत ही प्रसिद्ध नुस्खा ज़रूर लेते जाएं। जाते जाते आपको सिर्फ एक छोटा सा काम करना है, एक मिक्सचर अपने घर में बना करके तैयार करना है, जिसमें आप लेंगे ग्लिसरीन और गुलाब जल और साथ में नींबू का रस, यानी ग्लिसरीन और नींबू का रस बराबर मात्रा में एंड फ्यू ड्रॉप्स ऑफ गुलाब जल, जिससे वो सुगंधित भी रहेगा। इन तीनों चीज़ों को मिक्स करके एक बॉटल में डाल लीजिए। रात को सोने से पहले जब आप अपना फेस वॉश करते हैं तो थोड़ा सा ही मिक्सचर लीजिए और इस तरह से उसे अपने हाथों में लगाइए और अपने पूरे चेहरे पर पाँच से छः मिनट तक मसाज कर दीजिए और ओवरनाइट उसे लगा रहने दीजिए। सुबह आप मुंह धोएंगे, साबुन का प्रयोग आपको अपने मुंह पर नहीं करना है। सुबह आप पानी से ही मुंह धो लीजिए, दो तीन दिन में ही आप देखेंगे कि आपकी ड्राइनेस दूर होने लगेगी। इसके साथ साथ जिन लोगों को एलोवेरा सूट करता है वो बिल्कुल आसानी से आपके आसपास कहीं भी एलोवेरा लगा हुआ मिल जाएगा। एलोवेरा लीजिए, बीच में से उसको छील लीजिए, दो पार्ट्स कर लीजिए और इसी तरह से लेकर के पूरे स्किन पर अप्लाई कीजिए। दस मिनट लगा रहने दीजिए, दस मिनट बाद मुँह धो लीजिए। अगर आपके पास ना एलोवेरा है, ना ही आपके पास ग्लिसरीन, नींबू और गुलाब जल है, तो आप सिर्फ टू ड्रॉप्स, दो ड्रॉप्स शुद्ध गाय का देसी घी ले सकते हैं और अच्छे से उसे हाथ पर मलिए और अपने चेहरे पर लगा करके ओवरनाइट छोड़ दीजिए। कुछ लोगों को घी से, घी के यूज़ से पिंपल्स हो जाते हैं, एलोवेरा के यूज़ से पिंपल्स हो जाते हैं, वो ग्लिसरीन, नींबू और गुलाब जल का जो मिश्रण है उसका प्रयोग करेंगे। लेकिन इत-, इस वक्त जो आपकी स्किन इतनी ड्राई है उसके लिए ये बहुत आवश्यक है कि आप योगाभ्यास नियमित रूप से करें, अपने आप को हाइड्रेटेड रखें। सर्दियों में हम पानी बहुत कम पीते हैं, ये भी एक बहुत बड़ा कारण होता है क्योंकि हम हाइड्रेटेड नहीं हैं तो हमारे बॉडी की स्किन ड्राई होने लगती है। पानी खूब पिएं, सात्विक आहार लें। सर्दियों में खूब हम पका हुआ गरिष्ठ भोजन का सेवन करते हैं, ऐसा आप ना करें। फ्रूट्स का नियमित सेवन करें, सैलड्स का नियमित सेवन करें, फिजिकली एक्टिव रहें और हमारा कार्यक्रम देखते रहें।